हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो मैं चैनल अल्टाइप सब वीडियो आज मैं आपको बताऊंगा जी डी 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 फाइंडर के बारे में यह आप वाइफाई को हैक करने में काम आता है मैंने सुना देखा है बहुत सारी प्रॉब्लम साती है तो आज मैं इसको एक्स्प पॉसिब्ली वालेरेबल पॉसिब्ली सेक्योर और अन्सपोर्टेट जो पॉसिब्ली वालेरेबल है वही वाइफाई आप कनेक्ट कर सकते हो जो पॉसिब्ली सेक्योर होता है इसके चैंसे से बहुत कम होता है कनेक्ट होने के और जो अन्सपोर्टेट है यह तो अन्सपोर the key can be retrieved you will be able to connect only if the owner has not specified a different key यहां पर कभी कभी चार चार की भी दे सकता है जैसे आपको चार चारो की इसमें से सबको ट्राइ करना चाहिए जो पॉसिबली वर्ल में जो रहता है नेटवर्क उसमें चार कभी कभी आप्शन दे देता है तो चारों में से आपको चार भी ट्राइ करना चाहिए तो कनेक्ट हो जाता है अगर चार से ज्यादा की देता है अगर वो तो वो कनेक्ट नहीं होता ह कि यहां पे कभ एक की देता है जो पोसिब्ली एक की देता है जो डफिनेटली हंड़ड परसंट निक्ट हो जाता है तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही आपको वीडियो पसंद आया हो तो अगर कोई भी डॉट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना पूले make sure to subscribe thank you for watching